सो, आपको सबसे ज़्यादा गुस्सा कब आता है जब आप रेस्ट मोड पर हो अपने बेड के ऊपर और अचानक आपके फ़ोन की बैटरी डेड हो जाए और आसपास कोई चार्जिंग स्लॉट भी ना हो। I know वो कितना इरिटेटिंग मूवमेंट होता है, आपकी बॉडी बिल्कुल रेस्ट में होती है, आलस बिल्कुल भरा हुआ होता है और वो चार्जिंग पे लगाने के लिए आपको उठना ही पड़ता है। तो आपको ये प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े, इसलिए हमेशा कहते हैं जब भी घर प्लान कर रहे हो तो उसके साथ साथ इलेक्ट्रिकल लेआउट भी प्लान करना बहुत ज़रूरी है। प्लान नहीं किया है तो इस वीडियो को देखने के बाद अपने रूम का इलेक्ट्रिकल प्लान आप ठीक कर सकते हो। बहुत ही ईजी वे में एक्सप्लेन करने वाली हूँ ताकि कोई भी इंडिविजुअल खुद से अपने बेडरूम का इलेक्ट्रिकल लेआउट प्लान कर पाए और उन्हें कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। फर्स्ट टाइम इस चैनल पे आए हैं तो आए हैं architect Bhavna, you are watching Architect World. यहाँ पे हम बात करते हैं इंटीरियर्स की और architecture के बारे में। आपकी जो भी प्रॉब्लम्स हो उसको बहुत ही ईजी तरीके से सॉल्व कर देते हैं थ्रू आवर वीडियोस। तो ये हमारा मेन मोटिव है कि आपकी प्रॉब्लम्स घर बैठे बहुत अच्छे से सॉल्व हो जाएं हमारी वीडियोस से। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एंट्री करते ही जो भी वॉल आपको खाली मिल रही है लेफ्ट साइड पे या फिर राइट साइड पे, वहां पे आपको डालना है अपना main switch board, ताकि एंटर करते ही आप इजीली अपने फैंस को और अपनी लाइट्स को ऑन ऑफ कर पाओ। तो
एंड सेकंड सिनेरियो, अगर आपको गेट ओपन करते ही वॉल नहीं मिल पा रही अपने switch board लगाने के लिए, उस केस में जितना भी गेट आपका खुलता है वो स्पेस छोड़ के फिर छः इंची बाद अपना एक पॉइंट छोड़ सकते हैं।
तो यहाँ पे आपको जो इस switch board की हाइट रखनी है वो फ्लोर से रखनी है तीन फीट छः इंच। अब लोग अक्सर पूछते हैं मैम हम हाइट को मेजर कैसे करें, कहाँ से हाइट को नापा जाता है। तो जो भी आपका switch board है उसका नीचे वाला जो फेशिया होता है हम हमेशा वहां से नापते हैं अपने हाइट को, because कि जो भी प्लेट का साइज हो, लेंथ हो, वो उस अकॉर्डिंग एडजस्ट हो जाए। एंड सेकेंडली अब यहाँ पे कौन-कौन से आपको स्विचेस लगाने हैं, तो ऑफकोर्स मॉडर्न तरीका है, हम अक्सर फॉल सीलिंग करते ही हैं हर एक घर में। तो यहाँ पे इस switch board से आपकी सारी फॉल सीलिंग की लाइट्स ऑपरेट होने वाली है। अब कौन-कौन सी लाइट्स ऑपरेट होंगी, पहले अगर आपने कोई कोव दी है तो कोव के लिए एक स्विच हम लोग कोव के लिए रखेंगे। अगर आपने स्पॉटलाइट्स यूज करी है, सपोज अब स्पॉटलाइट्स ना बेड की साइड पे भी हैं और टीवी की साइड पे भी हैं, तो हम हमेशा दो स्विच देंगे, एक बेड साइड के लिए और एक टीवी साइड के लिए। इन दोनों को आपस में कनेक्ट नहीं करेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं करना कि एक ही स्विच से दोनों लाइट्स ऑपरेट हो रही हैं, आपको दोनों के लिए अलग-अलग स्विच देने हैं। एंड सपोज कि आपने रूम के अंदर चार पैनल लाइट दी है तो एक स्विच से दो पैनल लाइट को ऑपरेट करेंगे। इस तरीके से हमारी जो सीलिंग की लाइट्स होती हैं वो कम से कम चार स्विच में कवर हो जाती हैं। एंड कई बार रूम बड़ा है तो हमें चार से पांच स्विच भी करने ही पड़ते हैं, लेकिन मैक्सिमम तीन स्विच आपकी सीलिंग लाइट्स के लिए होने ही होने चाहिए।
उसके बाद एक स्विच आता है आपका फ़ैन के लिए। आपको मेन स्विच बोर्ड में सिर्फ़ फ़ैन का स्विच देना है, यानी कि सिर्फ़ ऑन ऑफ़ ही करवाना है, उसको वहाँ पे रेगुलेटर नहीं देना। एंड बाकी आप फ्यूचर के लिए एक ब्लैंक स्विच छोड़ सकते हो। फ्यूचर में आपको कोई और लाइट लगानी हो तो उसलिए आप वहाँ पे ब्लैंक स्विच छोड़ सकते हो। एंड यहाँ पे आप डाल सकते हो एक पाँच एम्पियर का सॉकेट एंड स्विच, ताकि आपको कोई रूम फ्रेशनर या फिर ऑल आउट जैसी चीज़ को लगाना हो तो आप वो मेन स्विच बोर्ड पे ईजिली लगा पाओ। कि मैम हम प्लेट का साइज़ क्या लें, ये लोग मुझसे बहुत बार पूछते हैं। तो आपने पहले घरों में देखा होगा कि हम अक्सर ना आठ इंच बाय छः इंच का प्लेट बहुत ज़्यादा यूज़ करते थे, जो बहुत बड़ा रेक्टेंगल सा होता है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो। लेकिन अब हम इस टाइप के स्विच नहीं यूज़ करते, स्विच बोर्ड नहीं यूज़ करते। रीज़न भी बहुत बड़े होते हैं तो बहुत ही गंदे दिखाई देते हैं, तो इसलिए आपको अब रेक्टेंगुलर ही यूज़ करने हैं, चाहे आठ इंच बाय तीन इंच का या फिर नौ इंच बाय तीन इंच का। जैसे भी आपकी लाइट्स हैं, जितने भी नंबर ऑफ स्विच आपको चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप हमेशा प्रेफर करो कि आप नौ इंच बाय तीन इंच का ही मॉड्यूल यूज़ करो। वो देखने में खूबसूरत भी लगता है एंड काफ़ी अच्छा आपको आपके रूम को लुक देता है। एंड अब कई बार पूछते हैं कि मैम हम ना इसके अंदर बॉक्स कौन सा यूज़ करें। जब हमारी साइट कंस्ट्रक्शन मोड पे होती है तो हम अक्सर एक लोहे का बक्सा लगाते हैं ताकि हम अपने वायर्स वहाँ पे डाल सकें। तो वो जो बक्सा होता है वो कौन से मटेरियल का होना चाहिए, तो हमेशा याद रखना कि वो बक्सा आपको जी आई बॉक्स ही यूज़ करना है। वो दो मटेरियल का मार्केट में आता है, एक आता है आयरन का और एक आता है जी आई आयरन का। तो आपको हमेशा जी आई का ही यूज़ करना है, वो बेस्ट है। वन टाइम कॉस्ट है, ऑफकोर्स आयरन से थोड़ा कॉस्टली आता है, लेकिन वन टाइम कॉस्ट है तो आपको हमेशा जी आई का ही यूज़ करना है। एंड इसके साथ साथ एक बात को बिल्कुल गांठ बाँध लो कि हमेशा जो भी वायर है आपको हमेशा ब्रांडेड वायर्स ही यूज़ करनी है, कभी भी लोकल वायर्स यूज़ नहीं करनी। I know local wires बहुत सस्ती आती हैं एंड ब्रांडेड थोड़ी सी कॉस्टली होती है, लेकिन वायरिंग वन टाइम कॉस्ट है, तो वहाँ पे इन्वेस्ट करना बहुत बड़ी समझदारी है ताकि फ्यूचर में आपको री इन्वेस्ट ना करना पड़े, बार बार शॉर्ट सर्किट्स ना हो। तो उसलिए स्टार्टिंग में ही आपको ब्रांडेड वायर यूज़ करनी है। सबसे बेस्ट होती है पॉलीकैब की, हेवल्स की एंड सिस्का की। इन तीनों में से आप कोई भी ब्रांड की वायर अपने घर में इंस्टॉल करा सकते हैं। एंड रही बात एमएम की, तो एमएम के लिए हमेशा इलेक्ट्रिशियन से कंसल्ट करना, वो हमसे बेहतर जानता है कितना लोड आपका लाइट का कितना लोड उस स्विच पे पड़ने वाला है, हमें कितनी एमएम की वायर यूज़ करनी चाहिए। बट हमेशा याद रखना कोई भी वायर एक एमएम से कम की नहीं होनी चाहिए। जो भी आपकी वायर है स्विचेस वाली लाइट के लिए वो एटलीस्ट एक एमएम की हो एंड जो फैन की है वो एटलीस्ट 1.5 एमएम की होनी ही होनी चाहिए।
अब थोड़ा सा आगे चलते हैं। अब हम बात करते हैं कि हम बेड साइड पे कौन कौन से पॉइंट्स आपको देने हैं। एंड गाइस एक चीज का ध्यान रखना, जब भी इलेक्ट्रिकल लेआउट प्लान कर रहे हो उससे पहले अपना फर्नीचर लेआउट प्लान कर लेना। ये मैं बार बार इसलिए बोलती हूँ बिकॉज मैंने बहुत बार देखा है क्या होता है, पूरी वॉल पे ना आपका साइड टेबल यहाँ है तो उसके ऊपर इलेक्ट्रिकल पॉइंट आ ही नहीं रहा होता, वो दो या छः इंच का गैप कहीं ना कहीं आ जाता है, जो हम अक्सर भूल जाते हैं बिकॉज हम कभी भी फर्नीचर लेआउट प्लान नहीं करते। साइड पे आके बेड पे बेड रख दिया एंड पॉइंट्स कभी दूर भाग रहे हैं, कभी पास आ रहे हैं, कभी कभी बेड के पीछे भी छुप जाते हैं। तो उस चीज़ का ध्यान हमेशा रखना है कि इससे पहले आपको फर्नीचर लेआउट ही फाइनल करना है। एंड गाइस कल हम एक और वीडियो अपलोड करने वाले हैं, वहां पर मैं आपको बताने वाली हूँ स्टेप बाय स्टेप कि हम कैसे प्लानिंग करते हैं, उसके बाद कौन सा स्टेप लेते हैं, कब डिजाइनिंग करते हैं, कब इलेक्ट्रिकल लेआउट करते हैं, ताकि आपके लिए बहुत इजी हो ये स्टेप्स को समझना और इनकी नीड को समझना कि हम ऐसा क्यों करते हैं। एंड गाइस आपको ये भी पता होगा कि एवरी सैटरडे मैं लाइव आती हूँ आपकी प्रॉब्लम्स को और अच्छे से सॉल्व करने। तो अगर भी प्रॉब्लम है जो सॉल्व नहीं हो पा रही तो आप सैटरडे को एवरी सैटरडे रात को आठ बजे मेरा लाइव ज्वाइन करके मुझसे बहुत सारे सवाल पूछ सकते हो, ताकि जो आपके घर में कोई भी दिक्कत ना आए एंड जो आपका इंटीरियर है ना वो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत हो जाए। तो अब नेक्स्ट पॉइंट आता है साइड टेबल के आसपास का। तो क्या होता है ना, अब अपनी साइड टेबल होती है 18 इंची की एंड कई बार 15 इंची की होती है, बिकॉज आजकल हम लो हाइट के बेड यूज कर रहे हैं। एंड हमेशा याद रखना आपकी साइड टेबल आपके बेड की हमेशा इक्वल होती है, ना छोटी होती है ना ही बड़ी होती है। तो अगर आपका बेड और आपकी साइड टेबल होती है ऐसे ज्वाइंट हो रही होती है, कोई भी उसमें कोई भी लेवल डिफरेंस नहीं होता, दोनों सेम ही हाइट पे होती है। एंड स्टैंडर्ड साइड टेबल होता है 18 इंच का। एंड कई बार आपने ऐसा किया है कि आपका बेड थोड़ा ऊंचा है दो फीट का, तो आपका साइड टेबल भी दो फीट का ही होगा। तो ये वाली चीजें भी आपको पहले प्लान करनी है कि आपको साइड टेबल कितनी हाइट का लेना है या फिर आपको बेड कितनी हाइट का रखना है, ताकि जो स्विच बोर्ड की हाइट है वो उसके अकॉर्डिंग आप प्लान कर पाओ। हमेशा जितनी भी बड़ी आपकी साइड टेबल है हाइट में, उससे छः इंच ऊपर आपका स्विच बोर्ड का स्टार्टिंग पॉइंट हो जाता है। तो हम अक्सर स्टैंडर्ड हाइट लेते हैं दो फीट का, बिकॉज 18 इंच मेरा साइड टेबल रहता है एंड देन 6 इंच के बाद मेरा स्विच बोर्ड स्टार्ट हो जाता है। अब इस साइड पे आपके पास दो साइड होती है, राइट और लेफ्ट। राइट साइड पे आपको हमेशा देना है अपनी एक सीलिंग लाइट का टू वे। तो वो सीलिंग लाइट कौन सी होनी चाहिए, अगर आप बैक के वॉल के ऊपर कोई भी स्पॉट लाइट है तो उसका आप टू वे करा सकते हो मेन स्विच से, ताकि वो दोनों साइड से ऑपरेट हो जाए। एंड यहाँ पर आएगा आपके फैन का रेगुलेटर।
एंड साथ साथ आजकल हम लोग यूएसबी स्पॉट ज़्यादा यूज़ करते हैं, हम लोग चार्जिंग स्लॉट नहीं देते, हम लोग सीधा यूएसबी स्लॉट देते हैं। तो आप एक यूएसबी स्लॉट यहाँ डाल सकते हैं एंड साथ साथ आप डाल सकते हैं एक पाँच एम्पियर का, ताकि कई बार ऐसा होता है कि आपको दो फ़ोन एक साथ चार्ज करना है या फिर मोबाइल के साथ साथ लैपटॉप भी चार्ज करना है, तो आपके पास दोनों ही कंडीशन यहाँ पे रहेगी। एंड कई बार ऐसा होता है कि आपकी साइड टेबल के ऊपर आपने हैंगिंग लाइट लगवाई है, चाहे वॉल पे चाहे सीलिंग पे, तो ये वाली लाइट भी आपकी यहीं से ऑपरेट होगी आपकी बेड साइड टेबल से। एंड एक साइड से एक ही लाइट ऑपरेट होगी, जो आपकी राइट साइड पे लाइट है वो राइट साइड के स्विच बोर्ड से ही ऑपरेट होगी। लेफ्ट हैंड साइड, तो लेफ्ट हैंड साइड पे होगा आपका लाइट का पॉइंट। अगर आप लाइट लगाई है वॉल पे चाहे सीलिंग पे, तो उसका पॉइंट आप यहाँ से ऑपरेट करोगे। साथ साथ होगा एक यूएसबी का स्लॉट एंड एक फाइव एम्पियर का स्लॉट। अब इसके साथ साथ आपको एक और पॉइंट यहाँ पे छोड़ना है। अगर आपको अपने रूम में लैम्प्स रखने हैं तो ये वाली चीज़ भी आपको पहले डिसाइड करनी है, बिकॉज लैम्प के जो हमारे सॉकेट होते हैं वो हमेशा इंस्टॉल्ड रहते हैं। आप ये कभी नहीं चाहोगे कि आपका एक स्लॉट, आपका एक पाँच एम्पियर का स्लॉट हमेशा घिरा रहे लैम्प के चक्कर में। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, ये रिक्वायरमेंट है कि लैम्प तो साइड टेबल पे आएगा ही आएगा। उस केस में हम क्या करते हैं, जो आपका साइड टेबल है अठारह इंच का, उसके पीछे हम नौ इंच पे एक एक और पॉइंट छोड़ देते हैं ताकि वो पॉइंट परमानेंट लैम्प के लिए फिक्स रहे, बार बार आपको लैम्प का सॉकेट निकालना ना पड़े। तो अगर आप चाहते हो कि आपको अपने साइड टेबल पे लैम्प इंस्टॉल कराने हैं तो हमेशा साइड टेबल के पीछे आपको एक सॉकेट छोड़ना है, वो वायर इजीली अरेंज हो जाती है। और उसमें एक और पॉइंट है कि हमेशा लैम्प की वायर ना वो बहुत लंबी होती है, तो आप सारी वायर नीचे रख के सिर्फ थोड़ी सी वायर अपने लैम्प के लिए ऊपर ला सकते हो, तो वो काफ़ी देखने में भी खूबसूरत लगती है। वो
एंड इसका स्विच आप ऊपर वाले बोर्ड में दे सकते हो।
पीछे है टीवी का पॉइंट, तो जैसा कि हम सब जानते हैं जो एलसीडी यूनिट है वो हम हमेशा स्टार्ट करते हैं, आप फ्लोर से नौ इंच का गैप छोड़ते हैं, फिर अपना ड्रॉर आता है जो होता है छः से सात इंच का। तो जो हमारा टीवी का पॉइंट आता है वो आता है हमारा अट्ठारह इंच पे। अब इस पॉइंट में हम लोग तीन चीज छोड़ते हैं। पहला आता है पाँच एम्पियर का सॉकेट जो हम यूज करते हैं अपना सेटअप बॉक्स के लिए। एक एक्स्ट्रा सॉकेट छोड़ते हैं पाँच एम्पियर का ताकि आपको अलेक्सा इंस्टॉल करना है, गूगल एलेक्सा या फिर होम पर, तो उसके लिए वहां पे आपके लिए एक एक्स्ट्रा पॉइंट हम छोड़ देते हैं ताकि आप इजिली अलेक्सा या फिर कुछ भी इंस्टॉल कर पाओ। एंड सेकंड, यहाँ पे एक और स्विच छोड़ते हैं अपना टीवी को ऑन ऑफ करने के लिए। हम यहाँ पे सिर्फ टीवी का स्विच छोड़ते हैं बिकॉज जो टीवी का सॉकेट है वो हम टीवी के पीछे ही देते हैं ताकि जो भी वायरिंग है वो टीवी के पीछे छुप जाए, आपको वायर्स ना दिखाई दे। तो जो टीवी का स्विच आता है वो आता है चार फीट की हाइट पे। एंड जो ये सारे पॉइंट्स हैं ना मैंने बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किए हुए हैं अपनी बहुत पुरानी वीडियो में, उसका लिंक मैं आपको दे दूँगी, आप वो भी जाके चेक कर सकते हैं। आपको और ईजिली और और बेटर वे में समझ में आएगा कि हम कहाँ पे कौन से पॉइंट्स छोड़ते हैं। कुछ मेरे जैसे होते हैं जिनको लगता है कि यार मेरे को ना टीवी एलसीडी पे एक भी पॉइंट नजर नहीं आना चाहिए, तो उन लोगों के लिए एक बहुत ही बेस्ट सॉल्यूशन है। तो जो भी आपने तीन से चार ड्रॉर्स बनवाए हैं ना, उसके जो बीच वाला ड्रॉर है आप उसको एज अ ड्रॉर ना यूज करके उसके अंदर अपने इलेक्ट्रिकल पॉइंट्स दे दो। एंड जब भी आपको कवर करना हो कवर कर लो, वरना आप उसको ओपन भी छोड़ सकते हो लाइक अ डिजाइन एलिमेंट। तो वो भी बहुत ईजी है, आपको जो भी वायर्स हैं या जो भी स्विच बोर्ड्स हैं वो नहीं दिखाई देते अपनी आई लेवल से, वो काफ़ी डाउन आ जाते हैं एंड वो काफ़ी सीडी को काफ़ी एक अच्छा यूनिक लुक भी दे देते हैं। अब नेक्स्ट आता है हमारा पॉइंट एसी का। तो मैं हमेशा प्रेफर करूँगी कि एसी की वायरिंग आप हमेशा पहले ही करा लो, ताकि जो भी उसकी वायर्स हैं वो आपको विजिबल ना हो, उसका ऑन ऑफ का स्विच आपको दिखाई दे। एंड इन सम केसेस अगर आपने एसी की वायरिंग पहले नहीं कराई है तो उसका सॉकेट, सिर्फ सॉकेट आपको 15 एम्पियर का सिर्फ सॉकेट छोड़ना है सात फीट छः इंच की हाइट पे। एंड स्विच को जो भी उसके आसपास की स्विच है वहाँ पे आप तीन फीट छः इंच पे उसका स्विच छोड़ सकते हो। एंड कई बार मैं प्रेफर करती हूँ अगर एसी आपका बेड के आसपास आ रहा है तो हम उसका ऑन ऑफ साइड टेबल से भी दे सकते हैं। आपको रूम के अंदर डालने हैं टू वेज, लाइक बेडरूम से वॉशरूम जाने के लिए टू वे होना चाहिए एंड बेडरूम से बालकनी में जाने का भी टू वे होना चाहिए, तो उस चीज़ का भी हमेशा ध्यान रखना। एंड सेकेंड केस, अगर आपके घर, अगर आपके बेडरूम में कहीं पे भी ड्रेसर आ रहा है या फिर कोई भी मिरर आ रहा है तो आपको एक डालनी है मिरर लाइट जो कि होगी सात फीट की हाइट पर। अब ये जो मिरर लाइट है ये आप दोनों तरीके से यूज़ कर सकते हो, चाहे आपका जो लाइट है वो इनबिल्ट लाइट हो यानी कि पीछे से लाइट आ रही हो, या फिर आपको कोई फैंसी लाइट इंस्टॉल करनी हो मिरर के ऊपर, तो आप दोनों तरीके से इनको यूज़ कर सकते हो इस लाइट को। एंड इसके साथ साथ आपको एक और पॉइंट छोड़ना है 21 इंच की हाइट पे, ताकि जो भी आपके घर में लेडी है उसे हेयर ड्रायर यूज़ करना, हेयर स्ट्रेटनर यूज़ करना है या कुछ भी ऐसा एप्लीकेशन यूज़ करनी है जो मिरर के सामने ही यूज़ हो सकती है। रूम में फर्नीचर के बाद जो भी आपको वॉल थोड़ी सी एम्प्टी मिल रही हो जहाँ पे आप इजीली अपनी प्रेस टेबल या कुछ ऐसा हीटर इंस्टॉल कर सकते हो, तो वहाँ पे आपको एक फीट की हाइट पे फ्लोर से छोड़ना है एक 15 एम्पियर का स्विच एंड सॉकेट, ताकि आपको समर्स में प्रेस करनी हो तो आप इजीली प्रेस कर पाओ, विंटर्स में आपको हीटर इंस्टॉल करना हो तो आप तो आप इजीली हीटर भी वहाँ पे यूज कर पाओ। एंड एक और चीज़, जो भी आपका वॉशरूम का डोर है जहाँ पे आपने वॉशरूम के लिए टू वे दिया है, उसके नीचे एक फीट पे आपको छोड़ना है फुट लाइट का पॉइंट, बिकॉज बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको रूम में फुट लाइट ऑन करके ही सोना होता है। बात करते हैं कि कौन से ऐसे ब्रांड्स हैं जिनके स्विच बोर्ड्स आपको यूज करने चाहिए, switches and switch board use करने चाहिए, बिकॉज हम सब जानते हैं स्विच बोर्ड स्विचेस ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट हम सब चाहते हैं। एंड कई बार ऐसा भी होता है कि लोगों ने कोई चाइनीज ब्रांड खरीद लिया एंड फिर वो आना बंद हो गया एंड इन फ्यूचर कोई स्विच खराब हुआ भी तो, तो आपको वो सेम चीज़ नहीं मिल पाती। तो इन सारी प्रॉब्लम से बचने के लिए आपको जो बहुत ही फेमस ब्रांड है लाइक एंकर हो गया, नॉरिसिस हो गया, कुछ इस टाइप के स्विच एंड सॉकेट को इंस्टॉल करवाना चाहिए, बिकॉज ये बहुत टाइम से मार्केट में है एंड इनकी ये ब्रांड भी काफ़ी अच्छी है, इनकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। तो नॉरिसिस एंड एंकर में कुछ हाई मॉडल्स भी आते हैं जिनमें बहुत सारे कलर्स भी अवेलेबल हैं, लाइक वुडन फिनिश भी, ब्लैक फिनिश भी, मैट में भी एंड ग्लॉस में भी। तो अपने इंटीरियर के अकॉर्डिंग आप कुछ अलग टाइप के स्विच बोर्ड भी अपने लिए खरीद सकते हो जो भी आपके इंटीरियर से मैच हो रखे हो। तो ज़रूरी नहीं है कि आपको सिर्फ वाइट स्विच बोर्ड ही इंस्टॉल करवाना है, आप ग्रे में, वुडन में या ब्लैक में भी जा सकते हो। बहुत अच्छी फिनिश देते हैं, बहुत अच्छी लुक देते हैं, बहुत अच्छा मॉडर्न लुक देते हैं आपके घर को।
एंड गाइस आजकल हम लोग वार्डरोब्स में भी लाइट्स देते हैं, तो हम लोग इनबिल्ट वार्डरोब की लाइट के लिए आठ फीट पे भी एक पॉइंट छोड़ते हैं।
So guys that's all for the video. I hope you like it. If you do so तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you guys for watching.